इंडिया वर्सेस पाकिस्तान दुनिया में कई ऐसी क्रिकेट टीम है जिनको लोग काफी पसंद करते हैं और उनके आपस के मुकाबले देख रोमाचित हो उठते हैं लेकिन जब बात भारत और पाकिस्तान के बीच क्रिकेट मुकाबले की होती है तो यहां रोमाच अपने चरम पर होता है भारत और पाकिस्तान के बीच 28 अगस्त को एशिया कप में मुकाबला होना है इसके लिए प्लेइंग 11 में कप्तान रोहिच शर्मा कई स्टार प्लेयर्स को जगा दे सकते हैं आए जानते हैं इन खिलाडियों के बारे में ये होगी ओपनिंग जोड़ी पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले के लिए कप्तान रोहित शर्मा के साथ लंबे समय बाद T20 क्रिकेट में वापसी करने वाले के राहुल ओपनिंग करेंगे ये दोनों ही खिला किसी भी बैटिंग ओडर की धजियां उड़ा सकते हैं नंबर तीन पर भारत के सुपरस्टार बल्लेबाज विराग कोहली का उतरना तै है कोहली बड़े मैचों के खिलाडी है पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा से ही कोहली ने धमाकेदार प्रदर्शन किया है ऐसा रह सकता है पाकिस्तान के खिलाफ नंबर चार पर सूर्य कुमार यादव को जगा मिल सकती है सूर्य कुमार यादव ने इंग्लेंड के खिलाफ सीरीज में तूफानी शतक जमाया था और वह ताबरतोर बैटिंग करने में माहिर है वही विकेट कीपर की जिम्मेदारी रुशब पंत निभा सकते हैं पंत फिलहाल भारत के लिए तीनों ही फॉर्मेट में नंबर एक बल्लेबाज है सफेद गेंड के क्रिकेट में उन्होंने अपने बल्लेबाजी को बहुत ही ज्यादा सुभारा है छटे नंबर के लिए धाकड ओलरांडर हार्दिक पांडिया को जगा मिलना हार्दिक पांडिया बहुत ही शांदार फॉर्म में चल रही है और अच्छा प्रदर्शन करने के लिए बेताब है रोहित को इन गेंडबाजों पर है भरोसा दुबई की पिछ हमेशा से ही स्पिनर्स की मददगार होती है ऐसे में कप्तान रोहित शर्मा तीन स्पिनर्स के साथ उतरना चाहेंगे इनमें रवींद्र जडेजा रविचंद्रन अश्विन और युजवेंद्र चहल शामिल है जडेजा गेंडबाजी और बल्लेबाजी के साथ साथ भैतरीन फीडिंग के भी महार्थी है तेज गेंडबाजी आक्रामन की अगुवाई भुवनेश्व आपका क्या कहना है प्लेइंग 11 को लेकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूले